हेलो एवरिवन कैसे हैं आप लोग वोफुली आप सब सही होंगे तो चलिए आज हम एक और नई वीडियो में आप लोग का स्वागत है इसमें हम चाप्टर टू क्लास 11 का बालाजिकल क्लासिफिकेशन का फर्स पार्ट नहीं बना चुकी हो आज हम उसके आगेगा गंटीनु तो हमने कुछ चीजी फर्स पार्ट में कर ली है जिन्होंने यह सब हमने फर्स पार्ट में कर लिए जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो जाके पढ़ सकते हैं फिर सेकिंड वीडियो देखेंगे तो वह ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा तो आज हम पढ़ने वाले किसके कीफिकल काले किनग्डम फर्स टाट के बारे में है तो पर टिस्टा क्या है इसम01 तम तो इसके अंदरर के जो है वह सिंगल सिंगल सैल यूकरिकलीट होई और प्रोटेंबी निट सब्सक्रांगिट प्रीकारे अनिमल्स के दना फिर में वाहन evolves रहो जो पेडिका फोला प्रोटेंगिज़ना कुछ पॉस्टा इसनिका सकती है रवा उनकिज़न कान था कहान प्रोटेंग सब्सक्राइब क्राइसोफाइट्स क्राइसोफाइट्स क्या होते हैं यह फ्रेश वाटर में रहने वाले फ्रेश वाटर और मेराइन वाटर में रहने वाले होते हैं ठीक, फोटोसिंथेटिक फोटोसिंथेसिस करते हैं माइक्रोस्कोपिक हैं सब्सकुलोट मतलब कि ये इतने चोटे हैं कि उनको हमें से मैंकरो सब्सक्राइब बोला मै करो सकोपिक के प्लैंक्टाणन है जो कि और उस्वरल जो होती है वह सिमासी अपल्सक casa अंपल मतलब pu she's開ब नहीं होती तो इनकी सेल वांस जो ओर सिलि का है जो कि इसको इनकी गारेकिसे वो डिस्ट्रक्ड बना के रखता है और POLC i6 को कैसे होते हैं ओवरलाब करतें एक धूसरे से जैसे सोब्स का भॉक्स होते हैं क्यूपर एक स्यूप बॉक्स रखी रहती है वैसे यह भी रहते है तक यह एक दूसरे कि सेल वाल तो हम gritty soil भी बोलते हैं क्या बोलते हैं इनका इनका यूज कहा कहा किया जाता है polishing में यूज करते हैं filtration of oils में यूज करते हैं सिरिप्स में यूज करते हैं अब हमारे बास next category है Kingdom Protista की next category क्या है इनकी सेललूस इनके पас दो काम करता है और दूसरा था लिए पीच में प्रांस्वर्सु इनके बीच में एक लॉंडिटीन रहता है और करता। और एक लपल्स वाले रहता है इनके एक्जाम्पल्स हैं ग्वाइनल एक्स जो की बहुत जादा rapidly multiply होते हैं और जिसकी वज़े से क्या होता है मदब red tights क्या है जो जिसमें हमारा sea जो होता है वो red color का दिखता है वो वो इनी की वज़े से होता है और produce toxins कुछ toxic substance जिसकी वज़े से जो दूसरे आनीमल्स वहां पर है रहे हैं जिसे फिशे वगेरा वो उनको हाम होता है नेक्स्ट है हमारे पास third category euglenoids euglenoids क्या होते हैं यह stagant water stagant water मतलब stable water में पाया जाता है अब इनकी जो have protein इनकी जो layer होती है उसमें बहुत सारा protein होता है जिसका नाम है pallicle pallicle की वज़े से क्या होता है उनकी body flexible बनती है अगर sunlight present है तब तो यह photosynthesis करते है euglenoids लेकिन अगर sunlight नहीं present है तो यह heterotrops की तरह रहते हैं और heterotrops की तरह रहते हैं जो कि predators predating करके फिर अपना food वो absorb करते हैं या predating करते हैं अगर sunlight इनकी present है अगर sunlight है तो photosynthesis करेंगे और अगर sunlight नहीं है तो photosynthesis नहीं करते हैं यह heterotrops की तरह behave करते हैं इसे एक्जामपल है यूग लेना नेक्स्ट है हमारे पास slime molds slime molds क्या होते हैं next category है हमारी protesta की slime mold जो की एक saprotrop saprophytic protesta है ठीक है क्या है saprophytic protesta यह under suitable conditions plasmodium इसमें क्या होते हैं differentiate करते हैं and forms fruiting fruiting body बनाते हैं जिसमें इनके tips पे tips पे क्या होते हैं sports होते हैं इनके tips पे sports होते हैं fruiting body करते हैं sports के पास true walls हैं extremely resistant होती है जिसी resistance की वज़े से survive कर पाते हैं बहुत सालों तक अगर इनकी walls resistant ना हो तो यह इतने जादा लंबे समय तक नहीं जी पाएंगे लेकिन यह जी जाते हैं किसकी वज़े से इनकी extremely resistance की वज़े से अब यह अब इनका sports हैं पे तो इन डिसपर्स भी करेंगे और डिसपर्स कैसे करते हैं यह डिसपर्स करते हैं नेक्स्ट है हमारे पास protozoans protozoans क्या होते हैं यह हेट्रोट्रोफिक होते हैं ठीक है predator की तरह रहते हैं या parasite की तरह हैं या तो शिकार करेंगे या तो होईगे अब यह ग्रूप में बता हुआ प्रोटोजोन पहला है दूसरा इसलियते तीसरा इसलियते और 4 है हमारा справa zone प्रेज़क और यह हमारा तो आपकार के इनके बारे में देखते हैं क्या है यह हमिवॉईड है यह पहली ऐस हमे रहते हैं और यह अपना प्रे कैसे करते हैं यह अपने प्रे को कैच करते हैं जैसे किT अंट रहा आधी आप जाहिके हैं इसकी के अपरी को प्रचीवेटिर्टेट्र प्रोडोजोंड एक्जामपल है ट्राइफो ट्रैपैनोजोमा क्या होते हैं इनके पास सब्हटेटिया है जो कि जिसकी वुद्धे से यह मूफ करते हैं अपने फूड को मूफ करके गुलेट्स में डालते हैं और यह सीलिया किसके काम आता है लोको प्रोटिस्टा के बारे में प्रोटिस्टा के बारे में इससे पहले वाली वीडियो में पढ़ लिया था आगे हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे हम फंगी के बारे में तो फंगी क्या है कैसे है तो अगर समझ मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं कैसी लगी और अगर आप मेरे से शोचल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मैं उसकी दिस से वहां से भी जुड़ सकते हैं तो जल्दी मिलेंगे नई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई